हेलो मित्रों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं रिवीजन एक्सरसाइज जो पहली है आपकी क्लास फोर की एमपी बोर्ड इंग्लिश की, और प्रैक्टिस है ना, Prectice Test Paper जो इसके बाद दिया गया है। आप देखते जाइए, कंप्लीट वीडियो देखें और अपनी जो बुक है उसको फिल करें, ठीक है। तो मित्रों चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो देखने से पहले आ, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर लिखें और बताएँ कि आप कहाँ से हैं, ठीक है, ज़िले का नाम ज़रूर बताएँ। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज़ कर लें। देखो सबसे पहले दिया गया है राइट थ्री राइमिंग वर्ड, है ना। क्या दिए गए हैं? राइमिंग वर्ड बताना। राइमिंग वर्ड मतलब होता है तुकबंदी, ठीक है, तुक वाले शब्द। जैसे देखो फन है ना, फन का है रन, सन और गन, ठीक है। मून, सून, नून, जून, ठीक है। बॉल का है काल, हाल, डॉल, ठीक है। और राउंड का है फाउंड, साउंड और बाउंड, ठीक है। इस तरह से आप इनको भर सकते हैं। अगला है दूसरा, राइट ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स हमको भरना है। देखो Raju, Salu and Kalu like fun, true है ना, ये क्या है? ट्रू है। और फिर क्या दिया गया है, Mona looks like a lamp in the moon looks like a lamp in the air, तो ये भी ट्रू है आपका, ठीक है। Anu the ant was very sad, ये आपका फॉल्स है, ठीक है। क्यों फॉल्स है? क्योंकि वह खुशी थी, ना कि वो सैड मतलब होता है दुख, वो दुख तो थी नहीं, वो तो खुश थी क्योंकि वो बाजार जा रही थी, अनु द आंट, है ना। Ratty the rat cat, Ratty the rat cut the cage open, yes true. अगला क्या है, the cat was rolling down, no cat rolling down नहीं, वूल वॉल द रोलिंग डाउन, ठीक है, तो इसलिए ये फॉल्स है, ठीक है। अगला क्या है तीसरे में, look at the picture and write the name of any one things you see in the each picture. देखो एक पिक्चर देखना है आपको, जो पिक्चर दी गई है उसमें किसी एक चीज़ का हमको नाम लिखना है। तो इस चीज़ में आपको क्या दिख रहा है, आपको दिख रहा है इधर वूल वॉल, क्या है इधर वूल वॉल मतलब ऊन, ऊन दिख रहा है ना। और दूसरी पिक्चर क्या है, दूसरी पिक्चर में जो है आपको दिख रहा है क्या, एलिफेंट, आंट, और जो दिख रहा है इधर एलिफेंट, आंट एंड अम्ब्रेला, तो इधर मैंने लिख दिया आंट। आप कुछ भी लिख सकते हैं, एक्सपायर्ड ये तीन चीज़ें दिख रही हैं आपको। इधर क्या है, इधर सन है तो सन लिख देंगे। इधर क्या है, डॉग है तो डॉग लिख देंगे, ठीक है। इधर डॉग है, है ना। अगला क्या है, अगला है आपका केज, है ना, जो केज यानी पिंजरा दिख रहा है तो मैंने केज लिख दिया, ठीक है। अब चलते हैं हम अगली पर। अगला क्या है देखिए आपका, इधर आंट है तो मैंने आंट लिख दिया। अब फोर्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, फोर्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा गया fill in the blanks with A N the, है ना, ए एन और द। तो देखिए मित्रों सबसे पहले आपको बनना है the moon looks like a lamp in the air, ठीक है। फिर क्या है, an elephant is a big animal, ठीक है। उसके बाद क्या है, it is fun to swim in the lake, ठीक है। अगला क्या है, Anu The ant wanted to buy a pen and an, इधर भरना है आपको एन, ठीक है, ई एन एन। अगला क्या है पांचवा, Chichi the baby bird was put in a cage, E भरना है इधर, ठीक है। अगला क्या है क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया गया है complete this sentence using the given word, ठीक है, जो वर्ड दिए गए हैं इसकी सहायता से सेंटेंस को कंप्लीट करना है। तो देखो बच्चों, सबसे पहला जो है the moon shines in the sky, ठीक है, पहले में भरना है आपको स्काई। अगला क्या है, Raju and Mona found a baby bird, तो इसमें भरना है आपको बेबी बर्ड। अगला क्या है, the cat was running after a wool ball, तो इधर भरना है आपको वूल बॉल, ठीक है। अगला क्या है, Raju Shalu and Kalu are playing in the water, तो इधर भरना है वाटर। और बाकी बचा मार्केट ये वाला, तो आपको ये पांचवें में भरना है, ठीक है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कहा गया है make sentence from this table and write them using punctuation marks. आपको सेंटेंस बनाना है, ठीक है। तो देखो इसके टेबल के अकॉर्डिंग मैंने इधर सेंटेंस बनाए हैं, मैं पढ़ के बता देता हूँ आपको, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप भी भर सकते हैं, ठीक है। देखो पहला है, अगर वीडियो में क्लियर नहीं दिख रहा है तो प्लीज़ जो क्वालिटी है वो इंक्रीज़ कर लें, है ना। कोने में तीन बिंदु दिए जाते हैं इस प्रकार से, इस यहीं पर, तो उस पर आप क्लिक करके जो है क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। देखो राजू लाइक्स मिल्क, ठीक है, an elephant likes bananas, a monkey likes to climb tree, Mona likes to fly kite, a cat likes milk, Raju likes to drink milk, an elephant likes to eat, इधर है ई ए टी ईट, ठीक है, ईट बनाना। इसको आप वीडियो को पॉज करके भी आराम से नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब अगला है आपको Prectice Test Paper 1, ठीक है। तो Prectice Test Paper 1 में सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कौन सा, recite any 4 lines of poem from your text book. तो आपको 4 लाइनें जो है अपने टेक्स्ट बुक की इस क्वेश्चन में लिखना है, ठीक है, और उनको पढ़ना भी है, ठीक है। 4 लाइनें, कोई भी जो पोएम है आपकी तो आप उसमें से आराम से 4 लाइनें लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है देखो, आंसर द फॉलोइंग। पहला है what does Kalu run for, जो कालू है किसके लिए दौड़ रहा था, तो रन फॉर बॉल, बॉल के लिए, ठीक है। अगला है who looks like a lamp in the air, तो इधर है the moon, ठीक है। अगला है what was the name of the ant, तो उसका नाम था अनु, क्या नाम था, ए एन यू, ठीक है, अनु। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, who come to free the baby bird, baby bird को फ्री कराने के लिए कौन सा अदर बर्ड्स आई है ना, कौन दूसरी चिड़िया आई उसको फ्री कराने के लिए। Who is running after the cat ball, तो बॉल के पीछे कौन दौड़ रहा था, ए कैट, है ना।
अगला है थर्ड में write two rhyming word from the given word. तो देखो टू राइमिंग वर्ड हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, काल का फाल और टाल, ठीक है, रन का फन और gun, found sound shut hut fat और मैट, ठीक है। इस प्रकार से आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपसे, अगले क्वेश्चन में आपसे देखो जो डिग्री है वो पूछी गई है ना, तो इधर देखो पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और इधर सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। जैसे बिग, बिगर, बिगेस्ट, इसका मतलब ये होता है देखो बड़ा, उससे बड़ा और सबसे बड़ा, ठीक है। तो मैं इसको और बड़ा कर देता हूँ थोड़ा, जिससे आपको क्लियर दिखे, ठीक है। देखो B I G big, B I double G E R bigger और B I double G E S T biggest. फिर इधर फेयर है, फेयरर और F A I R E S T लगाना है अंत में, ई एस टी, ठीक है। अगला है L O N G long, longer और लॉन्गेस्ट, ठीक है। अगला क्या है, गुड बेटर बेस्ट, इधर तो गुड है, इधर बेस्ट है, तो इधर मैंने लिख दिया better, B E double T E R better, ठीक है। अगला है लो, लोअर और लोवेस्ट, है ना। अब अगला क्या है देखिए क्वेश्चन, अगला है fill in the blanks with suitable article. तो पहले में है the earth is round like an orange, ठीक है। An elephant is a big animal, the Ganga is a holy river, an owl lives in a tree holes, ठीक है। अगला है arrange the jumble letter and write meaningful word. इधर जो लेटर हैं वो इधर उधर हो गए हैं, तो उनको सही जो क्रम में लिखना है। देखो इसको लिख देंगे हम जॉय, ठीक है। अगला है एल ए आई टी, इसको टेल लिख देंगे। अगला है ए एल ई एफ, तो उसको लीफ लिख देंगे और यू एस एन को सन लिख देंगे। आई होप गाइस कि आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में जल्द ही। Take care, bye bye.